नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक कंपैरिजन करने जा रहा हूं हमारी एल्कलाइन वाटर मशीन और एक टॉप ब्रांड का एल्कलाइन RO. क्या अंतर है दोनों में, क्यों इसकी कीमत में इतना ज्यादा अंतर है? तो मैं उस ब्रांड का नाम नहीं लूंगा, तो आपको बाजार में जाएंगे आपको समझ आ जाएगा, और भी बहुत सारे ब्रांड हैं। तो Branded RO जो वो दावा करते हैं कि हमारे RO का जो पीएच होगा वो एट प्लस होगा, पानी एल्कलाइन होगा, आठ प्लस होगा, और हम जो हमारी एल्कलाइन वाटर मशीन है उसका नाइन प्लस पीएच है। अब बात आती है ओआरपी, ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल की। उसके बारे में वो कंपनी कुछ नहीं बोलती क्योंकि उनका ओआरपी है ही नहीं, वो ओआरपी पे कोई ध्यान ही नहीं देते हैं। हमारी मशीन के पानी का ओआरपी माइनस होता है। अगर ओआरपी माइनस होता है तो पानी जो है वो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। हमारी मशीन का पानी आप पिएंगे तो वो दवा का काम भी करेगा, एंटीऑक्सीडेंट का काम करेगा। दूसरा अगली चीज है यूवी। वो बोलते हैं उसमें उन्होंने यूवी लगा रखा, अल्ट्रावायलेट। वो क्या होता है, एक ट्यूब होती है, उसमें से अल्ट्रावायलेट रेज निकलती हैं, वो पानी में मौजूद बैक्टीरिया और वायरस को अनएक्टिव कर देती हैं। आप पानी पीते हैं, वो एक्टिव होने से पहले ही आपके मल के द्वारा बाहर निकल जाता है, वो बैक्टीरिया वायरस एक्टिव नहीं हो पाता, लेकिन रहता पानी के अंदर ही है। मतलब उस बैक्टीरिया या वायरस की डेड बॉडी या बेहोश शरीर है जो उसका, वो अंदर ही रहेगा पानी के, उसको आप साथ में ही पिएंगे। लेकिन हमारी मशीन में एंटी बैक्टीरियल मेम्ब्रेन लगी हुई है जो आपके पीने वाले पानी में किसी तरह के बैक्टीरिया या वायरस को आने ही नहीं देगी। उसके बाद है टीडीएस कंट्रोलर। टीडीएस कंट्रोलर की खोज क्यों की गई थी इन कंपनियों के द्वारा? क्योंकि जब RO पानी को साफ करता है तो वो टीडीएस केवल सात आठ, छह सात आठ रह जाता है, और जब लोग पानी पीते थे उनको कड़वा लगता था पानी। फिर कंपनियों ने क्या किया, टीडीएस कंट्रोलर लगा दिया। आप बताइए जी आपको कितना टीडीएस चाहिए? लोग बोलते हैं कि डेढ़ सौ दो सौ टीडीएस चाहिए। तो वो क्या किया उन्होंने, एक सिस्टम ऐसा लगा दिया कि मेम्ब्रेन के बाद का जो पानी साफ प्योर पानी है उसके अंदर मेम्ब्रेन के पीछे से जो टूटी का पानी ही है उसको उसमें ऐड कर दिया जाता है, एक वाल्व लगा दिया जाता है, उसको आप घुमाएंगे तो पानी, टूटी का पानी ही उसमें ऐड होके आपका टीडीएस बढ़ जाता है, आपको पानी कड़वा लगना बंद हो जाता है। लेकिन ये मुझे लगता है कि ये टोटल फ्रॉड है। टीडीएस कंट्रोलर का मतलब है फिर RO का कोई मतलब रह नहीं जाता। अगर आपको टूटी का पानी ही अंदर मिक्स करना है तो फिर RO का मतलब क्या रह जाएगा। तो हमने कोई टीडीएस कंट्रोलर नहीं लगाया हुआ, क्योंकि जब हम मिनरल ऐड करते हैं तो टीडीएस अपने आप बढ़ जाता है। हमारी मशीन के पानी का आप टेस्ट करके देखेंगे तो जैसा पुराने हैंडपंप का पानी हुआ करता था, नेचुरल वाटर, उस, उसके जैसा टेस्ट आपको आएगा।
तो एलईडी लाइट है, हमारी मशीन में भी एलईडी लाइट लगी हुई है। स्टोरेज उनकी आठ लीटर है, हमारी मशीन में स्टोरेज नौ लीटर है। और ज़ीरो वेस्टेज एक बहुत बड़ा प्रचार किया जा रहा है आजकल, क्योंकि लोग पानी की वेस्टेज को लेकर अवेयर हो रहे हैं। तो कंपनियाँ, पूंजीवाद यही तो देखता है कि लोग क्या चाहते हैं। तो कंपनियाँ क्या कर रही हैं आजकल, ये इस बात का बहुत प्रचार किया जाता है, हमारा आरओ लगवाएँगे तो पानी की वेस्टेज नहीं होगी, क्योंकि तीन हिस्से पानी आरओ जो है, तीन हिस्से पानी को वेस्ट निकालता है, एक हिस्सा पानी पीने के लिए देता है आमतौर पे। ये साठ चालीस हो सकती है रेशो, सत्तर तीस हो सकती है, अलग अलग आपका पानी का टीडीएस कितना उस पर निर्भर करता है। तो उसमें क्या करते हैं ये कि एक पाइप, लंबा पाइप लेके आपकी जो आरओ में से वेस्ट वाटर निकलता है उसको आपके घर की जो पानी की टंकी उसमें डाल देते हैं। तो ये हो गई जीरो वेस्टेज। तो ये हमारी मशीन के साथ भी आप कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। हम तो हमेशा लोगों को बोलते हैं कि आप छोटा सा ड्रम रखिए, एक एक टैंक रखिए और वेस्ट पानी का पाइप उसमें डालिए। उस टैंक में जो पानी जमा होगा उसको आप पोछा लगाने में, गाड़ी धोने में, पौधों को डालने में, पार्क को, आपका किचन गार्डन है उसके लिए वो सारे पानी का इस्तेमाल कीजिए, पानी की वेस्टेज नहीं होगी और करनी भी नहीं चाहिए। तो इतनी सारी चीजों का डिफरेंस है, तो कीमत का क्या डिफरेंस है? आपने अब तक देख लिया कि हमारी मशीन में फीचर उससे ज्यादा हैं, अच्छे हैं और पानी की क्वालिटी उससे ज्यादा अच्छी है। तो उस ब्रांडेड मशीन की कीमत है सोलह हजार नौ सौ, मतलब लगभग सत्रह हजार, और हमारी मशीन की कीमत है नौ हजार पांच सौ रुपये, पचानवे सौ रुपये। तो ये अंतर क्यों है? क्योंकि उनके आरओ की प्रमोशन कोई सेलिब्रिटी करता है, कोई फिल्म स्टार या कोई खिलाड़ी। आप सब समझते हैं, आपको मतलब समझाने जैसी कोई बात नहीं है। किसी भी सेलिब्रिटी को आप खरीदते हैं, उसका समय, उसकी आवाज खरीदते हैं, आप करोड़ों रुपया उसको देते हैं, तो वो आपको आपके प्रोडक्ट के बारे में अच्छा अच्छा बोलता है कि ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ, इस तरह से। तो जितने लोग उसको पसंद करते हैं वो सारे लोग उसकी बात पे विश्वास करते हैं, उस प्रोडक्ट को खरीदना शुरू कर देते हैं। तो क्योंकि हमारी कंपनी के पास कोई इतना पैसा नहीं है, हम किसी सेलिब्रिटी को करोड़ों रुपया नहीं दे सकते, इसलिए हमें खुद ही प्रमोट करना पड़ता है।
जिस तरह का कंपैरिजन मैंने किया है कि अगर हम भी किसी टॉप स्टार से इस मशीन की ऐड करवा दें तो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा मात्रा में ये मशीन बिक सकती है। अब डिसाइड आपको करना है कि किसी फिल्म स्टार के कहने पे या किसी खिलाड़ी के कहने पे आपको प्रोडक्ट परचेज करना है, या आपको उसके फीचर देख कर, आपको उसकी पानी की क्वालिटी देखकर डिसाइड करना है कि कौन सी मशीन लगवाएं। तो हम तो ये बोलते हैं कि अगर आपके घर में पुराना पहले RO नहीं लगा हुआ है तो आप मशीन परचेज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके घर में पहले RO लगा हुआ है, उसमें केवल एक किट रिप्लेस करने की ज़रूरत है, उसके अंदर sediment filter, carbon filter, membrane और एल्कलाइन यूनिट, ये सारी चीज़ें आप लगाएंगे तो आपका वही पुराना वाला RO ही नाइन प्लस पीएच देने लग जाएगा और माइनस ओआरपी का पानी आपको देने लग जाएगा। तो इतना सोलह सत्रह हजार रुपये का खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप केवल पच्चीस सौ रुपये, ढाई हज़ार रुपया पे करेंगे तो हम आपको किट भेज देंगे। तीन चार सौ रुपया मैकेनिक लेगा, वो उसको रिप्लेस कर देगा। हम साथ में टेस्टर भेजते हैं, पानी को टेस्ट करने वाली किट भेजते हैं, आप टेस्ट करके देखेंगे तो नाइन प्लस पीएच देगा और माइनस ओआरपी देगा। तो अगर आपको कुछ और जानना है और जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पे मेरा नंबर है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। पूरी तरह से तसल्ली कीजिए, आप मार्केट में जाइए, उनके फीचर देखिए, क्योंकि कोई भी चीज़ परचेज करने से पहले इन सारी चीज़ों को देखना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है आपको वो चीज़ अट्रैक्ट कर दे कि हम जी तीन सर्विस फ्री देंगे, तो फ्री सर्विस में क्या है, मान लीजिए वो एक, एक उन्होंने एक इंजीनियर या मतलब मैकेनिक भर्ती किया हुआ है, वो घर में आता है, आपका टैंक धो जाता है, बाहर का फिल्टर बदल जाता है। तो अगर आप वो पेड सर्विस करवाएंगे तो वो डेढ़ से दो सौ रुपया, तीन सौ रुपया ले लेगा, मान लीजिए पाँच सौ रुपया ले लेगा। तो तीन सर्विस का कितना हुआ, पंद्रह सौ रुपया। नौ हजार पाँच सौ की मशीन आई और पंद्रह सौ और जमा कर लीजिए, कितना हुआ, ग्यारह हजार रुपया। वैसे हम बोलते हैं कि आपको केवल जो बाहर लगा हुआ होता है प्री फिल्टर, उसी को चेंज करना, वो आप खुद कर सकते हैं, उसके लिए इंजीनियर बुलाने की जरूरत नहीं है और किसी तरह की सर्विस की कोई जरूरत नहीं है। लगभग एक साल तक ये मशीन आपको इसी क्वालिटी का पानी देगी, कुछ डालने की जरूरत नहीं है, कोई सर्विस करने की जरूरत नहीं है। केवल बाहर का जो प्री फिल्टर होता है उसको आपको, उसके अंदर स्पन होती है, उसको आपको दो तीन महीने में एक बार चेंज कर देना। आजकल तो हम वो ट्रांसपेरेंट भेजते हैं, जो बॉटल सी होती है, उसके अंदर जो स्पन होती है वो दिख जाती है, जब वो काली हो जाती है, गंदी हो जाती है, तो आप उसको बदल सकते हैं, वो खुद ही बदल सकते हैं, आप उसके लिए किसी मैकेनिक की जरूरत नहीं होती। तो मतलब लोगों की मेहनत की कमाई केवल सेलिब्रिटी के कहने से, केवल प्रचार करने वाले लोगों से प्रभावित होकर आप अपनी गाड़ी कमाई जो है वो वेस्ट मत कीजिए। फीचर देखिए, टेस्ट कीजिए, पानी की क्वालिटी देखिए, फिर डिसाइड कीजिए कि कौन सी मशीन आपको लगवानी है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।